S. Chand presents educational video lectures as per the new UGC CBCS curriculum, absolutely free. Difficult science concepts made easy. Study anywhere, anytime.
आपने फ्रेस्नेल और फ्राउनहोफर Diffraction के बारे में सुना होगा। Fresnel Diffraction में आपका सोर्स और स्क्रीन जो है वो लिमिटेड डिस्टेंस पे होता है स्लिट से, लेकिन फ्राउनहोफर में ये इनफाइनाइट डिस्टेंस पे होता है। इनफाइनाइट डिस्टेंस को फिर भी समझना इजी है क्योंकि पैरेलल रेज हो जाती हैं, प्लेन वेव फ्रंट हो जाता है, लेकिन फ्रेस्नेल को किस तरीके से समझा जाएगा। Hello everyone, I am doctor Sachin Kumar, welcome to S Chand Academy. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है कि फ्रेस्नेल ने ओवरऑल क्या phenomena प्रेजेंट किए, Fresnel Zones क्या होते हैं एंड उसके बेसिस पे Diffraction को कैसे एक्सप्लेन किया जा सकता है। अगर आप इस टॉपिक के बारे में अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप एस चंद पब्लिशिंग की इस बुक को रेफर कर सकते हैं। इस बुक की ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let's discuss. सबसे पहले जो हाइजेंस ने प्रिंसिपल दिया था कि जो भी आपके पास लाइट है, लाइट का जो वेव फ्रंट है, वेव फ्रंट क्या है कि लोकस ऑफ those points जिनका आपके पास फेज सेम हो। तो हर वेव फ्रंट पे जो हर एक पॉइंट है वो एक इंडिपेंडेंट सोर्स की तरह, स्फेरिकल वेव फ्रंट के सोर्स की तरह बिहेव कर सकता है एंड then उससे हम किसी भी phenomena को एक्सप्लेन कर सकते हैं। फ्रेस्नेल ने बिल्कुल इसी थ्योरी पे Diffraction को एक्सप्लेन किया। Let us consider कि जो फ्राउनहोफर और फ्रेस्नेल की बेसिक जो हम बात करते हैं, इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है। इसमें डिफरेंस ये है कि जो फ्रेस्नेल के केस में हम एक पॉइंटेड सोर्स को कंसीडर कर रहे हैं, इस सोर्स की वजह से जो भी आपकी लाइट है वो इस सोर्स में से निकल रही है। लेकिन फ्राउनहोफर में हम क्या करते हैं कि इस सोर्स के आगे हम एक लेंस लगा देते हैं जिससे जो भी रेज यहाँ पर जा रही हैं वो यहाँ पर आपके पास पैरेलल रेज में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो पैरेलल रेज जैसे कि वो रेज आपकी इन्फिनिटी से आ रही हो, तो हम इस चीज़ को समझ सकते हैं कि किसी भी एक प्लेन पे, तो जब ये एक वेव फ्रंट जो है वो एक प्लेन बन गया है तो किसी भी एक प्लेन पे सभी के सभी वेवलेट्स जो हैं उनका फेज आपके पास सेम होता है। तो यहाँ हम कंसीडर कर सकते हैं कि अगर मैं यहाँ किसी भी स्लिट को इंट्रोड्यूस करूँ तो इस पॉइंट पे, इस स्लिट के बीच में सभी पॉइंट के ऊपर जितनी भी वेवलेट्स होंगी उन सब का फेज जो है वो इक्वल फेज से स्टार्ट हो रहे हैं यहाँ पर।
लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। यहाँ अगर आप एक प्लेन ले लें जिसके अंदर आप कोई भी स्लिट या पाथ आप उसमें कंसीडर करें तो उस पे सभी पॉइंट्स के ऊपर आपका फेज जो है वो आपके वेवलेट्स का सेम नहीं होता है। तो यही ब्यूटी है आपके फ्रेस्नेल के एक्सपेरिमेंट की और उसने किस तरीके से इसको टैकल किया और सॉल्व किया। तो अगर यहाँ हमें डायफ्रैक्शन को एक्सप्लेन करना हो तो हम सिंपली ये कंसीडर करते हैं कि ये हमारे पास सोर्स है। एक सोर्स से जो भी आपकी लाइट्स निकल रही हैं वो एक स्फेरिकल वेव फ्रंट के फॉर्म में है। अब यहाँ कंसीडर कीजिए मैं एक एज यहाँ पर क्रिएट कर देता हूँ जिस एज से लाइट की बेंडिंग होनी चाहिए। अब मैं इसकी वजह से ये जो मेरे पास स्क्रीन है, इस स्क्रीन पे कंट्रीब्यूशन देखना चाहता हूं कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे लाइट का क्या कंट्रीब्यूशन होगा। तो अब ये जो सभी के सभी पॉइंट्स हैं इसके ऊपर, ये आपके एक इंडिपेंडेंट सोर्स की तरह बिहेव करेंगे। तो इससे नीचे के जो सारे पाथ हैं, जो सब सोर्सेज है, वो ब्लॉक हो जाएंगे बिकॉज ऑफ दिस। तो अब हम कंसीडर कर सकते हैं कि यहाँ और उसके बाद इसके किसी भी और पार्ट से यहाँ पर इस पॉइंट ओ पर आपके पास क्या कंट्रीब्यूशन आ रहा है। तो ओवरऑल इससे हम यहाँ मैक्सिमा बनेगा, मिनिमा बनेगा या क्या कुछ होगा, क्या कैसे लाइट की इंटेंसिटी वेरी करेगी, इस थ्योरी के बेस पे हम फाइंड आउट कर सकते हैं। अब एक जो लाइट जो इस सोर्स से आपके सीधा ट्रेवल करती यहाँ पर, जिसको मैं मान रहा हूं कि okay this is O dash, और इसको मैं कंसीडर कर देता हूं कि okay this is alpha angle. तो फ्रेस्नेल ने एक चीज़ एज्यूम की, उसने उन्होंने एक चीज़ मानी जिसको हम कहते हैं कि ओब्लिसिटी फैक्टर, ओब्लिक जो है, तो ये जो जिस एंगल पे ये जा रहा है ओब्लिकिटी फैक्टर जो है वो आपके पास यहाँ बनेगा वन प्लस कोस अल्फा। तो ओवरऑल इस एंगल के साथ इतना कंट्रीब्यूशन जो है वो और बढ़ता जाता है पाथ डिफरेंस के केस में। तो ओब्लिकिटी जो फैक्टर है, so that factor is proportional to 1 plus cos alpha. अब इन सब एजम्पशंस के साथ उन्होंने Diffraction को एक्सप्लेन करना शुरू किया। अब यहाँ एक बहुत, अ, मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट बात जो समझने की है वो ये है कि Fresnel Zones क्या होते हैं। तो उन्होंने इसको अंडरस्टैंड करने के लिए, इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए जोन्स, Fresnel Zones बताया कि ये वो जोन्स थे जिसमें जितनी वेवलेट्स हैं उन सब वेवलेट्स जो हैं वो सेम फेज पर हों। तो इसको मैं कैसे इमेजिन कर सकता हूँ? लेट्स टेक अनदर एग्जांपल कि जो मेरे पास यहाँ पर एक सोर्स है, अब इस सोर्स से जो लाइट यहाँ सीधा ट्रेवल कर रही है, इस स्पॉट पर जो लाइट होगी, अब वैसे तो क्या है इसका एक स्फेरिकल वेव फ्रंट है, लेकिन इस स्पॉट पे जो लाइट होगी उस पे जो सभी वेव्स हैं उसका फेज जो है वो सेम होगा। अब जो लाइट इस पाथ पे जा रही है उसका फेज अब यहां पर तो सेम है, लेकिन अगर मैं एक प्लेन यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं तो इस प्लेन के ऊपर इसका फेज जो है इससे डिफरेंट होगा। तो इस प्लेन के ऊपर एक जो इनिशियली बीच का रिंग है उस पे सबका फेज इक्वल है। उसके अलावा ये जो एंगल मैंने अल्फा कंसीडर किया है, ये अल्फा एंगल इसके चारों तरफ होगा कि जो इस सोर्स से यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, इधर भी और हर तरफ अगर मैं चारों तरफ इसको लूँ तो इस रिंग के ऊपर सभी वेवलेट्स का जो फेज है वो आपके पास इक्वल आएगा। तो ये जो इक्वल वेवलेट्स वाला ये जो जोन है इसको हम बोलते हैं Fresnel zone. सिमिलरली तो हमने यहाँ पर कंसीडर किया कि जो आपके पास, आ, जो भी यहाँ पर सेम फेज है, इससे नेक्स्ट पे हमने कंसीडर किया कि लैम्डा बाय टू के डिफरेंस के ऊपर जब सबका फेज सेम आ रहा है तो वो एक और Fresnel zone है। इसके बाद एक नेक्स्ट एक और Fresnel zone होगा और उसके बाद एक और Fresnel zone होगा। तो बेसिकली इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो एक पर्टिकुलर रिलेशन से बंधा हुआ है और वो हम अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। फाइनली हम ये देख सकते हैं कि सोर्स से किसी स्फेरिकल वेव फ्रंट के ऊपर तो फेज सेम आ रहा था, लेकिन जब हम उसे एक प्लेन पे देखने लगे तब हमारे पास केस चेंज हो गए और वो केस किस तरीके से बिहेव करने लगे कि अलग-अलग पॉइंट हैं जहां पर आपका जो फेज है वो सेम है।
एंड वो जो आपका सेम फेज है वो किस तरीके से एक के बाद एक lambda by two, lambda by two, lambda by two के डिफरेंस पे जोन्स बना रहा है, जिसको हमने Fresnel Zones का नाम दिया है। Now let us consider a case जब इसी पिक्चर को हम किसी पॉइंट पे इसकी वजह से इंटेंसिटी निकालना चाहते हैं, लेकिन अभी क्या है, अभी ओवरऑल हमारे पास कुछ भी ऐसी स्ट्रक्चर, अ, नहीं है आगे कि कोई हम स्लिट क्रिएट करें। हम सिंपलेस्ट वे में हम चाहते हैं कि सामने जो पॉइंट है उसकी ओवरऑल इंटेंसिटी वहाँ पर क्या होगी। सो लेट्स लुक एट, हम कंसिडर कर रहे हैं एक प्लेट जिस पर, जो कि एक प्लेन सरफेस है, इस पर अलग-अलग जो जोन्स हैं, तो एक आपके पास एक जोन होगा, उसके बाद आपके पास एक नेक्स्ट जोन होगा, फिर उसके बाद आपके पास एक नेक्स्ट जोन होगा, फिर आपके पास एक नेक्स्ट जोन बनेगा, और ये सब क्या है, लैम्डा बाय टू के डिफरेंस के ऊपर है। अगर अब मैं किसी पॉइंट P पर इनकी वजह से इंटेंसिटी फाइंड आउट करना चाहता हूं कि इंटेंसिटी इस पे क्या आएगी, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कंसिडर कर लेता हूं कि ओके, इनके बीच में जो डिस्टेंस है कंसिडर करता हूं कि मैं d डिस्टेंस है इन दोनों पॉइंट्स के बीच में, तो उससे जो भी इस सोर्स का कंट्रीब्यूशन यहाँ पर आएगा वो कितना पाथ ट्रेवल करके आएगा, वो d पाथ को ट्रेवल करके P पॉइंट तक पहुंचेगा। आफ्टर that जो इससे नेक्स्ट पोर्शन रहेगा ये, ये क्योंकि D से लैम्डा बाय टू पाथ ज़्यादा पे है, तो यहाँ पर जो भी वेव पहुँच रही है उससे लैम्डा बाय टू ज़्यादा पे है, तो हम इसको, इसका जो पाथ लेंथ होगा वो हमने ये जोन ऐसा बनाया है कि ये d plus lambda by two के पाथ डिफरेंस पे होगा। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट है वो नेक्स्ट आपके पास इसी पॉइंट पे d plus two lambda by two, मतलब d प्लस लैम्डा पाथ पे हो जाएगा। तो लैम्डा बाय टू का पाथ डिफरेंस हम हर जोन की वजह से ऐड करते जा रहे हैं, और उसकी वजह से क्या होगा, कलेक्टिवली इस P पॉइंट के ऊपर कोई लाइट की इंटेंसिटी आपकी बननी चाहिए। अब इनके अलग-अलग कॉन्ट्रीब्यूशंस को हम किस तरीके से ऐड करेंगे, किस तरीके से हम फाइनल एक इंटेंसिटी फाइंड आउट करेंगे जो P पॉइंट पे होनी चाहिए, ये हम करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Hello everyone, I am Dr. Seema Thakran. Welcome to S. Chand Academy. I will be teaching you topics limit and continuity, differentiability, partial differentiation, tangents and normals, curvature, curve tracing and many more. Please like, share and, uh, subscribe S Chand Academy and don't forget to press the bell icon for the future updates.
Welcome back to S Chand academy. Break पर जाने से पहले हमने फ्रेस्नेल की थ्योरी डिस्कस की थी कि किस तरीके से हम एक सोर्स को फाइनाइट डिस्टेंस पे मानते हुए किसी भी फिनोमिना को एक्सप्लेन कर सकते हैं, एंड इसमें Huygen's Principle का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। उसके बाद हमने देखा कि फ्रेस्नेल्स में जो इक्वल फेज के ऊपर जो जो पॉइंट्स आपके होंगे उसे Fresnel Zones का नाम दिया। Then हमने कहा कि अगर मैं लैम्डा बाय टू के डिफरेंस पे रहता हूँ तो ये जो है लैम्डा बाय टू के लेंथ पे अगर इसका पाथ डिफरेंस बनता है फ्रॉम पॉइंट पी, तो इसको मैं फ्रेस्नेल्स half period zone कह सकता हूँ। So this is Fresnel's half period zones. तो हाफ पीरियड मीन्स अगर लैम्डा आपके पास टोटल वेव है तो लैम्डा बाय टू के डिफरेंस पे आपने अलग-अलग जोन्स क्रिएट कर दिए। अब अगर मैं चाहता हूं कि इन जोन्स की ओवरऑल रेडियस क्या होगी ये फाइंड आउट करना, तो बेसिकली बिल्कुल सिंपल मैथमेटिक्स का हम यूज करके इनकी रेडियस भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कंसीडर करते हैं कि this is point C and इससे जो फर्स्ट आपके पास, अ, जो रीजन बन रहा है तो ये जा रहा है एन वन तक। सो इस पॉइंट को मैं कंसीडर कर देता हूँ, okay this is N one, और जो नेक्स्ट इसी के ऊपर पॉइंट जाएगा इसको मैं कंसीडर कर रहा हूँ कि okay this is N two. तो ये जो भी आपके पास ये रीजन बन रहा है एन वन और एन टू, उसी के बाद आगे एन थ्री एन फोर ये हम कंसिडर कर सकते हैं। फ्रॉम पॉइंट पी इसका क्या डिस्टेंस बनना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं सेंटर से डिस्टेंस की बात करूं तो ये डिस्टेंस है मेरे पास डी। ये जो डिफरेंस है इस डिस्टेंस को मैं बता देता हूं कि okay this is C N one, तो ये एक डिस्टेंस है जो मुझे फाइंड आउट करना है। एंड ये मैं कैसे फाइंड आउट कर सकता हूं कि ये अगर मेरे पास हाइपोटेन्यूज है, so D plus lambda by two square, जिसको मैं अगर नाम देना चाहूँ तो मैं कह सकता हूँ कि this is P N one, And C N one अगर मुझे निकालना है, so this square minus this quantity, ये जो आपके पास बेस है इस ट्राइंगल का, this is d, so d square and square root. तो ये जो मेरे पास क्वांटिटी बनती है कि d plus lambda by two का square minus d square and square root, इसको जब मैं सॉल्व करता हूँ इसका स्क्वायर फाइंड आउट करके, तो मेरे पास क्वांटिटी आ जाती है square root of d lambda which is equal to C N one. So in this case आप देखोगे कि square root of d lambda से इसका जो फर्स्ट आपका half Period zone है उसके रेडियस आपको मिल जाती है। नाउ अगर मैं इससे नेक्स्ट के केस में यही चीज़ फाइंड आउट करना चाहता हूँ तो वो मेरे पास किस तरीके से आएगी कि अगर ये d plus lambda जो सी एन टू है उसको मैं इसी ट्रायंगल के केस में इसको मैं सॉल्व करना चाहूँ और यही राइट एंगल ट्रायंगल मैं कंसीडर करूँ, तो उस केस में हमें मिलेगा कि सी एन टू जो है वो हमारे पास फाइनल आएगा टू डी इंटू लैम्डा। तो इस तरीके से मुझे पता चला कि जो सेकंड जो मेरे पास जोन है, half Period zone है, उसका जो रेडियस है वो आपके पास आएगा square root of two d and lambda. तो इससे एक चीज़ हम इंटरप्रेट कर पाते हैं कि जितने भी half Period zones आएंगे उनका जो रेडियस है, तो that radius is proportional to square root of n. तो फर्स्ट के केस में स्क्वायर रूट ऑफ वन, सेकंड के केस में स्क्वायर रूट ऑफ टू, तो इस तरीके से उस नंबर का आपका स्क्वायर रूट इसके प्रोपोर्शनल वो रहता है। तो ये रेडियस जो है वो ओवरऑल आगे बढ़ते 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 कम हो जाती है। अब यहाँ एक बात और समझने की आती है कि अगर रेडियस कम होती जा रही है तो जो भी हमारे पास जोन्स बन रहे हैं उनके एरिया जो है वो कैसे वेरी कर रहे हैं। तो ये जो बीच का सेंट्रल जोन है इसका कुछ एरिया होगा, उसके बाद जो नेक्स्ट जोन है इसका कुछ एरिया होगा, उसके बाद जो नेक्स्ट जोन है उसका कुछ एरिया होगा। तो इनके एरिया किस तरीके से वेरी कर रहे हैं ये हम फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता है कि पहला जो है उसका रेडियस आपके पास क्या है, डी लैम्डा। तो उस जोन के लिए अगर मुझे फाइंड आउट करना है तो मैं कैलकुलेट कर सकता हूं कि फर्स्ट जोन के लिए आपके पास जो एरिया होगा वो आपके पास होगा पाई आर स्क्वायर, तो वो आर आपके पास क्या है, डी लैम्डा स्क्वायर रूट, जिसका आप स्क्वायर लेते, रूट लेते हो, स्क्वायर करते हो, पाई आर स्क्वायर करते हो, so pi D into lambda, ये आपके पास एक्सप्रेशन आ जाता है area of the central zone. अब अगर आपको सेकंड जोन का एरिया चाहिए तो आपके पास दिस इज एरिया वन, एंड अब हम फाइंड आउट करना चाहते हैं एरिया टू, वो आपके पास क्या बनेगा कि अगर पाई, मैं क्या चाहता हूं कि C N two square pi R square minus जो उससे, ये तो बाहर का जोन हो गया, उससे जो सेंट्रल जोन है उसका एरिया हम माइनस कर दें, तो minus C N one square, अगर मैं इस तरीके से करता हूं तो मेरे पास क्या आएगा, pi C N two is equal to two D lambda square root square of that minus, and this is d lambda square root square root of that like this, and इसको फाइनली सॉल्व करने के बाद हमें मिलेगी pi d lambda, the same quantity जो हमें सेंट्रल के केस में मिली है। तो ओवरऑल जो आपके पास सेंट्रल जोन आया है, सेंट्रल जोन का एरिया आपने देखा तो ये आपके पास आया। उसके बाद जो उसके बाद नेक्स्ट जोन, सेकंड जोन बनेगा आपके पास, उसका भी सेम एरिया बना। इसी तरीके से जितने भी आप जोन देखेंगे सभी जोन्स का एरिया जो है वो आपके पास सेम होगा। उसकी जो रेडियस है वो स्क्वायर रूट ऑफ एन के प्रोपोर्शनल होगी। तो इस तरीके से आपको आइडिया लग सकता है कि वो जोन्स जो हैं वो किस तरीके से नज़र आएंगे कि पहले जो रिंग्स हैं वो आपके बड़े-बड़े साइज में होंगे और देन वो श्रिंक होते होते छोटे-छोटे होते जाएंगे जैसे ही वो सेंटर से दूर जाते जाएंगे। नाउ हम देखते हैं कि अगर ऐसी जो भी प्लेट होगी आपके पास तो फ्रेस्नेल एक्सप्रेशन के थ्रू एक पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या इंटेंसिटी आपको मिलनी चाहिए। ये हमने एक प्लेट कंसीडर की जिसमें अलग-अलग आपके पास जोन्स हैं, सभी जोन्स लैम्डा बाय टू के, अ, डिफरेंस के ऊपर हैं, पाथ डिफरेंस के ऊपर हैं। आप पी पॉइंट पे इसकी इंटेंसिटी कंसीडर करना चाहते हैं। लेट अस कंसीडर जो आपके पास फर्स्ट जो है उसका एम्पलीट्यूड आपके पास ए वन है। नेक्स्ट जो जोन है उस पे जो लाइट का एम्पलीट्यूड है वो ए टू है। नेक्स्ट जो है वो ए थ्री है। इस तरीके से आप आगे बढ़ते जा सकते हैं। तो नेट आपके पास जो इंटेंसिटी आई है वो आपके पास इंटेंसिटी आई क्या बनेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपके पास एम्पलीट्यूड है दैट इज ए वन, उसके बाद जो नेक्स्ट आपके पास जोन है, नेक्स्ट जोन जो है वो लैम्डा बाय टू के डिफरेंस पे है, मतलब वो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्रिएट करेगा। तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्रिएट करेगा तो वो अपना एम्पलीट्यूड जो है वो माइनस कर देगा। अभी मैं नेट एम्पलीट्यूड कैलकुलेट कर रहा हूँ और इंटेंसिटी के लिए बाद में हम उसका स्क्वायर लेके इंटेंसिटी कैलकुलेट करेंगे। तो माइनस ए टू, फिर नेक्स्ट जो है वो लैम्डा के डिफरेंस पे आ जाएगा, तो plus A three minus A four plus similarly आप प्लस माइनस प्लस माइनस करते हुए हर जोन का कंट्रीब्यूशन इस पॉइंट पी के ऊपर फाइंड आउट कर सकते हैं। अब एक एजम्पशन यहाँ हम देखते हैं कि क्योंकि ये जो है यूनिफॉर्मली चेंज हो रही है लाइट की इंटेंसिटी, तो यहाँ हम ये चीज़ कंसिडर कर सकते हैं कि जो भी एक nth जो आपके पास जोन है उसकी जो इंटेंसिटी है, so that is equal to कि उससे जो पिछला जोन है उसकी इंटेंसिटी एंड प्लस उससे जो अगला जोन है उसकी इंटेंसिटी। अगले जोन की इंटेंसिटी थोड़ी कम होगी, पिछले जोन की थोड़ी ज़्यादा होगी, इसके एवरेज के इक्वल है। ये एक बेसिक एजम्पशन है इस केस में जो हम कंसिडर कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं लिखना चाहूँ कि okay what is A two, तो ये एग्जाम्पल हम ले रहे हैं कि ए टू इक्वल होगा A one plus A three divide by two के। तो ए वन की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी, ए थ्री की कम होगी, तो उनका एवरेज लेकर आपके पास ए टू का एम्पलीट्यूड बेसिकली आ जाएगा। तो इसको हम थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं। So A one by two minus, अब यहाँ हम इसको आ, ले रहे हैं ए टू। अब ये जो मेरे पास ए वन को मैंने ए वन बाय टू और यहाँ मैंने ए वन बाय टू के तौर पे स्प्लिट कर दिया, तो यहाँ दो क्वांटिटीज़ हैं आपके पास, ए वन बाय टू एक ही आ गया और ए वन बाय टू एक ही आ गया, और ए टू जो है वो minus A two as it is है। अब ये जो ए थ्री है इसके भी मैं दो पार्ट कर देता हूँ, ए थ्री बाई टू और ए थ्री बाई टू, तो प्लस ये हो गया A three by two and plus ये आ गया ए थ्री बाई टू, तो इसको मैंने अलग कर दिया। फिर ये मेरे पास है क्वांटिटी माइनस ए फोर। अब इसके बाद जो ए फाइव होगा उसको मैं फिर अगेन स्प्लिट कर सकता हूँ, A five by two plus A five by two दो पार्ट्स में, तो इसको मैं फिर एक बार क्लब कर देता हूँ इसके साथ। तो अगर मैं इसको देख रहा हूँ तो ये देखिए जो हमने यहाँ पर एजम्पशन लिया इस अजम्पशन के अकॉर्डिंग ए टू क्या होना चाहिए, ए वन और A three divide by two. तो ये जो पोर्शन है पूरा का पूरा कैंसिल हो जाता है। सिमिलरली ये वाला जो पोर्शन है ए थ्री, ये ए फोर और ए फाइव, ए थ्री और ए फाइव के कॉम्बिनेशन से ए फोर बन सकता है, तो ये पोर्शन भी पूरा कैंसिल हो जाता है। तो सभी पोर्शन इस तरीके से आगे इन्फिनिटी तक एक दूसरे को कैंसिल करते रहेंगे और नेट जो आपके पास एम्पलीट्यूड बचेगा, so that amplitude will be A one by two. इससे अगर मैं सॉल्व करूं further, intensity is proportional to A square amplitude square, तो इसको मैं लिख सकता हूं कि A one square by four. Overall जो इंटेंसिटी आपके सेंटर में है, सेंट्रल जोन पे है, उसका वन बाय फोर्थ इंटेंसिटी आपको एट पॉइंट पी मिल रहा है। और वो जो इंटेंसिटी है, ये इंटेंसिटी जो ए वन इंटेंसिटी है वो उसका फोर्थ पॉइंट क्यों पोर्शन क्यों मिल रहा है, क्योंकि वो बाकी जो पोर्शंस हैं इसके जोन्स के, उनकी वजह से न्यूट्रलाइज किया जा रहा है, उसको डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जो डोमिनेट कर रहा है, क्योंकि उससे नेक्स्ट वाला डिस्ट्रक्टिव है, फिर उससे नेक्स्ट वाला कंस्ट्रक्टिव है, लेकिन वो उससे कम कंस्ट्रक्टिव है। तो ऐसे ऐसे करके कुछ पोर्शन उसमें से हटाते हुए फाइनल आपके पास पी पॉइंट पे इंटेंसिटी बनती है। एंड that intensity is जो आपके पास ए वन जोन के ऊपर इंटेंसिटी होगी उसका वन बाय फोर। ये फ्रेस्नेल ने एक्सप्लेन किया एंड इसी के बेसिस पे फर्दर डायफ्रैक्शन या और भी कई सारे एक्सप्रेशन उन्होंने सॉल्व किए। एज अ समरी अगर हम इस लेक्चर में देखें तो हमने सबसे पहले बात किया फ्रेस्नेल और फ्राउनहोफर में डिफरेंस क्या है। फ्रेस्नेल ने एज्यूम किया कि जब सोर्स जो है वो आपके स्क्रीन के बिल्कुल स्लिट के बिल्कुल पास है और स्क्रीन भी आपकी फाइनाइट डिस्टेंस पे ही है, जब ऐसा सोचा जाए तो वो आपके पास वहाँ पर फ्रेस्नेल की थ्योरी की आपको ज़रूरत पड़ेगी। Huygen's Principle यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब जब हमें इक्वल फेज के जोन्स चाहिए तो हमने Fresnel Zones एक डेफिनेशन क्रिएट की कि जहाँ पर आपके पास इक्वल फेज है जिस जिन पॉइंट्स पे उनके लोकस को हमने Fresnel Zones का नाम दे दिया। जब एक शीट के ऊपर हमने हर लैम्डा बाय टू डिफरेंस के ऊपर एक पॉइंट के रिस्पेक्ट में हर लैम्डा बाय टू के डिफरेंस पे हमने अगर कंसीडर किया एक पाथ लेंथ के उस सोर्स से उसके ऊपर जो लाइट आएगी वो इतने पाथ लेंथ के ऊपर होगी, तो ऐसी प्लेट को हम half period zone कह सकते हैं। तो उस जो प्लेन है उसको हमने ये नाम दिया।
फाइनली हमने देखा कि उसकी वजह से जो एक इंटेंसिटी जो फाइनल आपके पास बननी चाहिए वो सेंट्रल की जो इंटेंसिटी है उसकी वन बाय फोर बन रही है। और ये किस वजह से हो रहा है? क्योंकि जब हम कलेक्टिव कंट्रीब्यूशन देख रहे हैं ये उसकी वजह से हो रहा है, क्योंकि डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भी अपना रोल प्ले कर रहा है। अगर आप इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप एस चंद पब्लिशिंग की इस बुक को रेफ़र कर सकते हैं। इस बुक की ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, हमसे जुड़े रहें। इसके लिए आप बेल आइकन दबा सकते हैं। Take care, have a very good day.
All rights reserved. This video has been prepared for educational purposes only. No part of it may be reproduced or copied without the permission of the copyright holder.